हेलो मेरे प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का द्रोण स्कूल में। बच्चों, आज की इस क्लास में हम जनरल साइंस के बारे में पढ़ेंगे। देखो, हमारा अप्रोच कैसा होगा कि हम क्वेश्चन के बेस पे, जैसे पहले क्वेश्चंस आए हैं उसके बेस पे देखने की कोशिश करेंगे कि उस बेस पे और कैसे क्वेश्चंस आ सकते हैं, और उस क्वेश्चन का आंसर का, माने उस क्वेश्चन का आंसर और उसके साथ उसका प्रॉपर एक्सप्लेनेशन इस वीडियो में होगा। तो इसे ध्यान से देखना बेटा, और जो भी आपको इसमें इंपॉर्टेंट लगे उसे नोट डाउन करना और याद करते रहना, ताकि आने वाले एग्जाम में आप अच्छे से अच्छा परफॉर्म कर पाओ इस बेस पे। ठीक है, कोई भी ऐसी जानकारी जो आपको जरूरी लगे इसमें से, या आपके एग्जाम से ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो, आपको ये लगे कि हाँ एग्जाम के एग्जाम के बेस पे इसे हमें रिकॉर्ड रखना चाहिए इसका, तो जरूर रखना। ऐसे तो मैं हर चीज़ आपको इंपॉर्टेंट ही दूंगा, लेकिन आप उसमें से भी अपने हिसाब से अच्छे से रखना बेटा। ठीक है, तो इस वीडियो में बात करेंगे हम जनरल साइंस के बारे में। क्या है, जैसे क्वेश्चन है, which of the following diseases spreads through contaminated food and water. ठीक है, तो आपसे ऐसे क्वेश्चन पूछ दिया है कि ऐसे डिजीज का नाम बताइए कि जो गंदे पानी या फूड के थ्रू स्प्रेड होता है, वन पर्सन से अदर पर्सन वो स्प्रेड होगा, कैसे होगा, किस बेस पे होगा, उसी को पूछा है। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी दूषित जल एवं भोजन के द्वारा फैलती है। ठीक है ना, दूषित जल और भोजन के द्वारा कौन सी बीमारी फैलती है आप बताओ इसमें से। पहले देख लो, पहला है डेंगू, फिर है कोलेरा, फिर है फिलेरिया और मलेरिया। ठीक है ना, हिंदी वालों को ये ऑप्शन में दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ठीक है बेटा, ऑप्शन में की दिक्कत नहीं होनी चाहिए क्योंकि नाम ही है, कुछ ऐसा नहीं है अलग से। इसे कैसे लिखेंगे, इसे लिखेंगे डेंगू, कालरा, फिलेरिया, ठीक है, उसके बाद लास्ट वन है बेटा मलेरिया। ठीक है, तो आपको बताना है कौन सी बीमारी है जो दूषित जल एवं भोजन के द्वारा फैलती है। ठीक है, दूषित जल और भोजन के द्वारा फैलती है। तो देखो, कुछ बीमारियों के नाम और उनके माध्यम बता रहा हूं कि कैसे फैलती है। जैसे ट्यूबरक्लोसिस, टीबी का नाम सुने हो, ठीक है, इसका आंसर करना आप, ठीक है, इसका आंसर करना, उसके बाद मैं अन्य बीमारी इसके बेस पे बता रहा हूं। जैसे ट्यूबरक्लोसिस, टीबी का नाम सुने कि इनको टीबी हो गया है, टीबी देखने वाला नहीं, टीबी मीन्स ट्यूबरक्लोसिस एक बीमारी का नाम है। ठीक है, ये किसके थ्रू फैलती है, मोड ऑफ ट्रांसमिशन क्या है इसका, ये एयर के थ्रू फैलती है बेटा। ठीक है, ये हवा के थ्रू फैलती है। जैसे मान लो किसी को ट्यूबरक्लोसिस है, वो छींक दे, खांस दे, ऐसा हो तो आसपास के लोग अगर होंगे तो उनमें फैलने की चांसेस होते हैं ट्यूबरक्लोसिस में। ठीक है, ट्यूबरक्लोसिस हो गया। दूसरा है मिल्सेस। मिल्सेस किससे फैलते हैं, ये फैलते हैं वायरस से।
ठीक है बेटा। फिर उसके बाद है चिकन पॉक्स। चिकन पॉक्स किससे फैलेंगे? एयर से या कांटेक्ट से, फिजिकल कांटेक्ट हो जाए या एयर से। चिकन पॉक्स देखते हो ना क्या होता है, छोटी माता भी कहते हैं कि एक, एक आदमी, आप देखोगे जिनको चिकन पॉक्स हुआ होगा उनके शरीर पे छोटे छोटे दाने निकल जाते हैं, ठीक है, दाने बाहर निकलेंगे चेहरे पे, हाथ पे, पैर पे, तो चिकन पॉक्स होता है, छोटी माता भी उसे बोलते हैं। हाँ, तो क्या होंगे चिकन पॉक्स या ये, ये किससे फैलेंगे बेटा? ये एयर से या कांटेक्ट से, फिजिकल कांटेक्ट होने पर या उनके आसपास जाओगे उनके छींक से, खांसी से या उनके बोलने के मुंह से, मतलब उनके शरीर से जो एयर निकलेगा उसके थ्रू ये फैल सकते हैं, ठीक है। ये हो गया आपका। फिर है नेक्स्ट है मलेरिया। मलेरिया सुनते हो ना बेटा? मलेरिया किससे फैलते हैं? मलेरिया की बीमारी किससे फैलती है? ये फैलती है आपका मॉस्किटो से, मतलब मच्छर से, ठीक है। हिंदी वालों, हिंदी और इंग्लिश दोनों लोगों को समझते चलना है, मच्छर से, मॉस्किटो से, ठीक है बेटा। ये क्या है? मलेरिया। इतना तो इंग्लिश पढ़ ले रहे होगे, हम्म ठीक है, मैं लिख दे रहा हूँ जहाँ जहाँ लिख पा रहा हूँ। मलेरिया। फिर पोलियो, छोटे हो गए आप तो आपको याद होगा कि पोलियो की दो बूंद पिलाई जाती थी। पोलियो ऐसा मतलब उस दो हज़ार, दो हज़ार के बाद क्या, दो हज़ार, दो, दो हज़ार से दो हज़ार पाँच, छः ऐसे बात है बेटा। उस समय ऐसा है मतलब इतना ज़्यादा ये फैला हुआ था पोलियो कि पोलियो का बीमारी कैसे होता है, ये वायरस से होता है बेटा, और ये एयर और वाटर के थ्रू फैलता है, ठीक है। और इसमें क्या है कि जिनको पोलियो होता हो जाता था तो उनका शरीर का कोई पार्ट जैसे हाथ या पैर पैरालिसिस हो जाता था, हम्म, विकलांग बोलते हैं, उनका हाथ या पैर काम करना बंद कर देता था। तो ये बहुत खतरनाक बीमारी थी उस समय, लेकिन इस पर भी कंट्रोल धीरे धीरे सरकार की अनेक मतलब सरकार ने अनेक पॉलिसी चलाई जिसके थ्रू इस पर भी कंट्रोल पाया जा चुका है लगभग। हम्म, तो ये है पोलियो। ये कैसे फैलता है बेटा? एयर और वाटर से। आप सुनते होंगे पोलियो का प्रचार, सुनते होंगे अमिताभ बच्चन जी करते थे पोलियो का प्रचार, तो आप सुने होंगे। हम्म, तो यह है पोलियो। फिर मलेरिया सुनते हो ना, मलेरिया मच्छर से होता है, मच्छर के थ्रू इसका ट्रांसमिशन होता है, ठीक है। अगला है टाइफाइड, ठीक है, तपेदिक बोलते हैं टाइफाइड। तो टाइफाइड किससे होता है बेटा? टाइफाइड होता है वाटर से, वाटर के थ्रू। जैसे मान लो कोई जिसको टाइफाइड है वो खांस खा, वो पानी पिया, उस पानी को आप पी लोगे तो उसके थ्रू भी ये फैल सकता है टाइफाइड, ठीक है, वाटर के थ्रू। या ऐसे नहीं होता है ना, कहीं कहीं पानी से बह रहा है उसमें वो मुंह लगा के ऐसे पी लिया और आप बगल में हो, आप आगे जाके वो पानी आप भी पी ले रहे हो, तो उससे फैलने के चांसेस होते हैं ऐसे थी, ठीक है। ये टाइफाइड हो गया, मलेरिया हो गया, पोलियो हो गया, ठीक है बेटा। <clears throat> तो अगर आपसे ऐसे बीमारी पूछेगी, पहले अगर क्वेश्चन में ऐसे पूछा जाए, ये तो आपसे पूछ लिया कि निम्नलिखित में से दूषित जल और भोजन के द्वारा फैलती है, ठीक है। उसके बाद अगर इनमें से कोई बीमारी पूछे ट्यूबरक्लोसिस कैसे फैलता है, या ऐसे पूछ ले कि निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी है जो आपके एयर के थ्रू फैलती है, तो एयर के थ्रू ट्यूबरक्लोसिस हो गया और चिकन पॉक्स हो गया। और क्या है, मिल्सस कैसे फैलती है बेटा? ये वायरस के थ्रू फैलती है। मिल्सस क्या है? ये वायरस है, ठीक है, ये वायरस से होती है, वायरस यहाँ लिख दिया है, ठीक है। और फिर चिकन पॉक्स क्या है, ये एयर से या कॉन्टैक्ट से, फिजिकल कॉन्टैक्ट से ये फैलती है, ठीक है बेटा। तो ऐसे करके, और आगे जो है मलेरिया, मलेरिया कैसे फैलता है, मच्छर से होता है ना। अगर मान लो ऐसे मच्छर हैं जो जिनमें मलेरिया, मलेरिया का जो, आ, मलेरिया के मान लो जो डिजीज़ वाले मच्छर हैं वो आपको काट लेंगे तो आपको मलेरिया हो जाएगा, ठीक है ना। तो ऐसे कुछ मच्छर होते हैं जिनके शरीर में मतलब वो कीटाणु होते हैं, वो आकर अगर आपको काट लेंगे तो आपके ब्लड में वो फ्लो करा देंगे और जिससे आपको मलेरिया हो जाएगा, ठीक है। और क्या है, पोलियो एयर और वाटर से और टाइफाइड वाटर से। तो बेटा ये मोड ऑफ ट्रांसमिशन है, मतलब किसके थ्रू ये फैलते हैं, वन पर्सन से अदर पर्सन, ट्रांसमिशन कैसे होता है, ठीक है ना। तो एक क्वेश्चन पे देख लो, ऐसे कई क्वेश्चंस बन सकते हैं बेटा इस बेस पे, तो इसको ध्यान में रखना है, समझ में आ रहा है ना, हाँ ध्यान में रखना है। फिर नेक्स्ट है बेटा, अगर आप नवोदय विद्यालय की तैयारी करना चाहते हो 2023 के लिए, अभी 29 अप्रैल को आपका एग्जाम है, तो आप अर्जुन बैच में इनरोल कर, कर सकते हो। अर्जुन बैच में क्या क्या है बेटा, वीडियो लेक्चर्स हैं, एक्सरसाइज क्वेश्चंस है, चैप्टर टेस्ट है, Telegram group है, ठीक है। तो इसमें इनरोल करके आप 29 अप्रैल को आपका पेपर है बेटा, अच्छे से अच्छे आपकी तैयारी कराई जाएगी, तो आप इसमें इनरोल करा सकते हो खुद को। हाँ, ये 2023 के लिए है। ये दो, दो हज़ार तेईस के लिए, 2024 के लिए बेटा हमारे पास है नवोदय अल्फा बैच, इसमें भी video lectures, exercise questions, chapter test और Telegram group है बेटा। हम्म, फिर इसके बाद अगर आप ऐसा है कि आप तैयारी कर रहे हो, आपको अपना लेवल जांचना है कि हाँ हम कैसा कर रहे हैं, हमारा मतलब, अ, तैयारी किए हैं, बहुत, अ, सिलेबस लगभग कवर कर चुके हैं या कुछ चैप्टर ऐसे पढ़े हैं, हाँ, तो आप मॉक टेस्ट भी ले सकते हो बेटा। मॉक टेस्ट में भी आप अटेम्प्ट करोगे, सिलेबस बेस्ड रहेगा, टाइमिंग वही रहेगी जो एग्जाम की रहती है, तो इसमें आपको मालूम चलेगा कि आप कितना अच्छा परफॉर्म कर रहे हो। होता है ना कि आप क्वेश्चन लगा लियो, उसकी प्रैक्टिस भी की हो, लेकिन तभी लगता है कि यार टाइमिंग के बेस पे देखो मेरा टाइमिंग सही फिट बैठता है कि नहीं। तो अगर आपको ये देखना है तो आप क्या करोगे, मॉक टेस्ट ले लेना बेटा, ठीक है, मॉक टेस्ट में इनरोल कर लेना। इसके बाद है नवोदय मॉडल पेपर है बेटा, 50 मॉडल पेपर का सेट है, 50 मॉडल पेपर का सेट भी ले लेना, इसको भी, इसमें भी इनरोल करके इसको लगाना बेटा, तब देखना कि आपका कितना एफिशिएंसी कितनी अच्छी हो जाएगी, एग्जाम आते आते आपकी देखना कितने स्ट्रांग हो जाओगे एग्जाम के लिए, ठीक है ना। तो ये है मॉडल पेपर के बारे में। इसके बाद बेटा अगर आप sainik school की तैयारी करना चाहते हो तो 2024 के लिए हमारे पास है sainik school का बैच, ठीक है। sainik school के बैच में भी आपको प्रॉपर प्रिपरेशन कराई जाएगी, एकदम सिलेबस बेस्ट रहेगा बेटा। यहाँ वीडियो लेक्चर्स रहेंगे, एक्सरसाइज क्वेश्चंस रहेंगे, चैप्टर टेस्ट रहेगा और Telegram group रहेगा, तो इनके थ्रू आपकी तैयारी अच्छी होगी। Telegram group में आप ज्वाइन हो जाओगे तो उसमें कोई दिक्कत होती है, क्वेश्चंस होते हैं तो क्वेश्चन भी पूछोगे तो अदर बच्चे रहेंगे वो आपका आंसर भी करेंगे कि हाँ ये इसका क्वेश्चन का आंसर ये है, ऐसे ऐसे करके ये ग्रुप डिस्कशन टाइप का भी हो जाता है उसमें। हाँ, और sainik school में क्या है बेटा, अगर आप, अ, sainik school में अगर ऐसे ही इसमें भी है कि मॉक टेस्ट है, अगर ऐसा है कि सिलेबस आप कवर कर चुके हो या सिलेबस पढ़ रहे हो, आपको लग रहा है कि एक बार देखूं कि मैं कितना अच्छा कर रहा हूं, कितना अच्छा कर पा रहा हूं, तो मॉक टेस्ट लगा के भी देख सकते हो, ठीक है। तो 10 मॉक टेस्ट है, तो मॉक टेस्ट में भी आप इनरोल करा सकते हो खुद को, ठीक है बेटा। ये हो गए।
इसके बाद अगर कोर्स रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए तो आप six two six zero three eight eight three six one पे कॉल कर कर कोर्स, कोर्स रिलेटेड इन्फॉर्मेशन ले सकते हो, ठीक है ना। हाँ, तो इस पर कॉल करके अगर कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए, हाँ, sainik school के कोर्स के बारे में, नवोदय विद्यालय के कोर्स के बारे में, तो इस पर कॉल जरूर कर लेना बेटा। हाँ <clears throat> आगे है देखो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा है growing child need more of. आपसे पूछ रहा है कि एक लड़का, मतलब एक लड़के की, एक लड़का बढ़ रहा है, माने उसकी आयु बढ़ रही है या वो लंबा हो रहा है, माने हाँ छोटा था अब बढ़ रहा है, वो ग्रोइंग हो रहा है, तो अब उसको इनमें से क्या ज़्यादा जरूरी है, ठीक है बेटा, बढ़ते हुए बच्चे को अधिक चाहिए, क्या चाहिए इनमें से अधिक, ठीक है। तो आपको तो ये जानना पड़ेगा ना बेटा कि कार्बोहाइड्रेट का यूज क्या होता है, विटामिन्स का यूज क्या होता है, फिर प्रोटीन का यूज क्या होता है, ठीक है। तो ये कार्बोहाइड्रेट ऐसे ही लिखते हैं बेटा हिंदी में, हम्म, हिंदी में क्या लिखेंगे ऐसे ही, कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट, ठीक है। फिर इसके बाद है विटामिन्स, तो इसको लिखेंगे विटामिन, ठीक है बेटा। फिर आगे है प्रोटीन और फैट्स को बोलते हैं वसा, ठीक है। तो अगर आपसे पूछे कि अगर एक बढ़ते हुए बच्चे को क्या अधिक चाहिए, ठीक है, बढ़ते हुए बच्चे को क्या डिमांड उसकी अधिक होगी अगर ये न्यूट्रिएंट्स जो पोषक तत्व हैं इनमें से, तो क्या होगा? आपको हर पोषक तत्व के बारे में कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन, उनका बेसिक नॉलेज तो होना चाहिए ना कि कार्बोहाइड्रेट क्या करता है, कार्बोहाइड्रेट की नीड क्या है एक ह्यूमन बॉडी में, उसके बाद है विटामिन्स की नीड क्या है एक ह्यूमन बॉडी में, समझ रहे हो। फिर क्या है प्रोटीन की नीड क्या है एक ह्यूमन बॉडी में। अब मान लो अगर हम कार्बोहाइड्रेट खा रहे हैं या कार्बोहाइड्रेट युक्त कोई भोजन ले रहे हैं तो उससे क्या होगा हमारी बॉडी में, क्या मिलता है हमारी बॉडी को, तभी ना मालूम चलेगा कि आपको बढ़ते हुए बच्चे को क्या चाहिए। हम्म? तो इसके बारे में जानना पड़ेगा बेटा, ठीक है। तो इसके बारे में बात करें थोड़ा कार्बोहाइड्रेट के बारे में, तो क्या है, carbohydrate provides the body with glucose, hmm, which is converted into energy used to support bodily function and physical activity. अब आपसे ये बोल रहा है कि कार्बोहाइड्रेट जब आप लेते हो ना तो कार्बोहाइड्रेट आपको एनर्जी देता है, ठीक है। कार्बोहाइड्रेट किस में टूटेगा बेटा, क्वेश्चन भी कभी-कभी पूछ देता है कि कार्बोहाइड्रेट का सिंपल फॉर्म बताओ, ठीक है। कार्बोहाइड्रेट का, कार्बोहाइड्रेट है बेटा, कार्बोहाइड्रेट का सिंपल फॉर्म क्या होगा, ग्लूकोज। क्या होता है बेटा, ग्लूकोज, ठीक है, ग्लूकोज। तो होता क्या है बेटा कि जब आप कोई ऐसा भोजन लेते हो, कोई ऐसा फूड खाते हो जिसमें कार्बोहाइड्रेट हो, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट हो, तो क्या होगा, फूड लोगे आप कार्बोहाइड्रेट वाला, वो जाएगा आपके डाइजेस्टिव सिस्टम में, सिस्टम में जाके वो डाइजेस्ट होगा, डाइजेस्ट होने के बाद कार्बोहाइड्रेट ग्लूकोज में ब्रेक होता है। किसमें बेटा, ग्लूकोज में टूटता है, ठीक है। जब ग्लूकोज में वो चेंज हो जाएगा तब हमारी बॉडी उसको एक्सेप्ट करती है, ठीक है ना, तब हमारी बॉडी में वो एनर्जी देता है। आप देखते हैं ना ग्लूकोज का बोतल आता है या ग्लूकोज का पाउडर आता है बेटा, तो वो क्या कहते हैं कि इंस्टेंट एनर्जी के लिए, वो समझ लो कि कार्बोहाइड्रेट को तोड़कर उसके कॉम्प्लेक्स फॉर्म को तोड़कर उसे सिंपल फॉर्म में बनाया गया है, ताकि आप थके हो बहुत ज़्यादा, आपको एनर्जी चाहिए, एनर्जी के लिए आप ग्लूकोज आप ले लोगे, ग्लूकोज पी लोगे तो आपको इंस्टेंट एनर्जी मिलती है, ठीक है ना। तो इसका यूज क्या है बेटा, सपोर्ट बॉडली फंक्शन को सपोर्ट करता है और फिजिकल एक्टिविटी में ये सपोर्ट करता है, ठीक है। तो ये क्या काम करता है, ये काम करता है आपको एनर्जी देने का, ठीक है ना। जो भी हम काम करते हैं कार्बोहाइड्रेट क्या करता है, हमारे शरीर को एनर्जी बहुत ज़्यादा देता है, ठीक है ना, एनर्जी देता है, ठीक है। तो इसे क्या बोलेंगे, कार्बोहाइड्रेट किसमें ब्रेक होता है बेटा, ग्लूकोज में। ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि कार्बोहाइड्रेट का सिंपल फॉर्म बताइए, इनमें से कौन सा फॉर्म कार्बोहाइड्रेट का सिंपल फॉर्म है, ऐसे भी क्वेश्चन कर सकता है, तो उसके लिए भी प्रिपेयर रहना। क्या है कार्बोहाइड्रेट का, क्या है बेटा, ग्लूकोज है, ठीक है। तो कार्बोहाइड्रेट का अब मिलता किसमें है कार्बोहाइड्रेट, आप बनानास खा लो, पाइनएप्पल्स खा लो, ग्रेप्स खा लो, मैंगोस खा लो, ठीक है। तो इन सब में आपको क्या मिलेगा, कार्बोहाइड्रेट। ये फ्रूट्स हैं, फ्रूट्स में, ऐसे फ्रूट्स में कार्बोहाइड्रेट मिलता है, ऐसे राइस में मिलता है, ठीक है बेटा, राइस में भी कार्बोहाइड्रेट मिलता है, चावल में, हम्म बेटा। फिर अगला है विटामिन्स, ठीक है। विटामिन्स में क्या है, vitamins have different jobs, help keep the body working properly. तो विटामिन्स में भी कई तरह के विटामिन्स होते हैं, कौन कौन सा, जैसे बेटा बताता हूँ, जैसे है विटामिन ए, ठीक है, फिर विटामिन सी, विटामिन डी, ठीक है। ए क्या करेगा बेटा, विटामिन ए क्या करेगा, ये आपके आँख को बहुत हेल्दी रखता है, ठीक है, आँख को हेल्दी रखेगा और उसके बाद फिर आपके, आपको इन्फेक्शन से भी बचाता है। फिर दूसरा है विटामिन सी, विटामिन सी क्या करता है, आपके स्किन को हेल्दी रखता है, ठीक है बेटा। विटामिन सी क्या करेगा, आपके स्किन को हेल्दी रखेगा और अगर आपका, और आपके इम्यून सिस्टम को बहुत स्ट्रांग रखता है विटामिन सी, ठीक है ना। तो विटामिन सी किसमें मिलता है, खट्टे चीज़ें जो खाते हैं उनमें विटामिन सी मिलता है। विटामिन डी क्या करता है बेटा, विटामिन डी से आपका हड्डी बोन्स जो होता है वो स्ट्रांग होता है। तो कहते हैं ना कि सनलाइट में बैठना चाहिए, सनलाइट में क्या होगा, हमें विटामिन डी मिलता है सनलाइट में, होता है ना ऐसा। तो विटामिन के भी अलग अलग काम होता है। तो क्या करता है, different jobs to help the keep the body working properly, body को प्रॉपर वर्क करने के लिए ये विटामिन्स क्या करते हैं, हेल्प करते हैं, ठीक है। ए का यूज़ है आँख को हेल्दी रखना, आँख के लिए यूज़ होता है, मतलब आँख का, आँख, आपका क्या विजन कमज़ोर होगा तो आपको कहा जाएगा विटामिन ए का सेवन आप ज़्यादा करें, ज़्यादा खाएं। उसके बाद अगर आपसे ये कहा जा रहा है विटामिन सी के बारे में, तो विटामिन सी आपका इम्यून सिस्टम कमज़ोर है या आपको इन्फेक्शन ज़्यादा हो रहा है तो आपको कहा जाएगा विटामिन सी ज़्यादा आप खाएँ, ठीक है। और स्किन डिजीज़ होंगी तो विटामिन सी आपसे कहा जाएगा। उसे विटामिन डी में क्या होगा कि आपके बोन्स कमज़ोर हैं या आपका बोन्स ऐसा है कि जल्दी मतलब वीक लग रहा है डॉक्टर्स को, तो डॉक्टर बोलेंगे विटामिन डी की कमी है आपकी। तो ऐसे विटामिन की भी कमी से अलग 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 टाइप के डिजीजेज होते हैं और विटामिन की कमी, विटामिन लेने से हमें बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है बॉडी फंक्शन में, ठीक है। तो हो जाएंगे विटामिन के बारे में।
इसके आगे क्या है बेटा, इसके आगे प्रोटीन। प्रोटीन क्या करता है, it, it's, it is necessary for the body to help your body repair cells and make new ones. तो क्या करेगा कि अगर मान लो आपकी बॉडी में चोट लगती है या कुछ ऐसा होता है तो आपकी बॉडी का सेल्स खराब होता है। सेल्स जाना ना, बॉडी का, मान लो ये स्किन है, स्किन किससे बनी है बेटा, सेल्स से बनी है, ठीक है ना। जैसे मान लो एक घर है, ठीक है, तो हमारा बॉडी एक घर है, समझ रहे हो ना, हमारा बॉडी क्या है, एक घर है, आपका एक घर है, हाउस है, आपका होम है, तो होम जैसा हमारा बॉडी है। और होम किससे बना बेटा, ईंटों से बना है ना, छोटे छोटे ईंट हैं, ईंटों से एक एक ईंट करके होम बना है। ऐसी हमारी बॉडी जो है वो समझ लो एक होम है और वो होम सेल्स से बनी है। किससे बनी है बेटा, सेल्स से। तो ये क्या करेगा, बॉडी को रिपेयर, सेल्स जो है, जो ईंटें खराब होंगी, मान लो घर की ईंटें खराब होंगी तो उनको रिपेयर करने के लिए प्रोटीन की ज़रूरत होती है, ठीक है। और नई ईंटें की ज़रूरत पड़ेगी तो नई ईंटों के लिए भी आपको प्रोटीन की ज़रूरत। नई ईंटों का मतलब क्या है कि जैसे मान लो स्किन का कोई पार्ट ऐसे कट के अलग हो गया, ठीक नहीं होता, चोट लगता है तो स्किन ही अलग हो जाएगा, बहुत लोगों को चोट लगेगा तो वहाँ घाव हो जाता है, वहाँ चोट आ जाती है, ब्लड निकलता है तो चोट क्या होता है, स्किन वहाँ का मतलब ख़राब हो जाता है, तो उसको न्यू स्किन बनाने के लिए भी प्रोटीन का यूज होता है, ठीक है। और क्या होगा, proteins is also important for growth and development in children. Question क्या पूछा था बेटा, ये पूछा था कि इनमें से कौन सा ऐसा है कि च-, अ, बढ़ते हुए बच्चों के लिए, मतलब ग्रोइंग चाइल्ड के लिए जरूरी होता है। तो प्रोटीन क्या करता है, ग्रोथ और डेवलपमेंट करता है चिल्ड्रंस में, ठीक है। तो आंसर आपका ही मिल जाएगा, देख रहे हो ना। तो कैसे होगा कि प्रोटीन का यूज है सेल्स को रिपेयर करने में, ठीक है, उसको नए सेल्स को बनाने में और चाइल्ड का ग्रोथ में, ठीक है ना। तो छोटे बच्चे होते हैं, जब वो बढ़ने लगते हैं ना, टीन एज में आते हैं, थर्टीन, थर्टीन या थर्टीन प्लस होते हैं, तो फिर उनका हाइट बढ़ने लगता है, तो उनको कहा जाता है कि इनको प्रोटीन ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि इनके न्यू सेल्स बनेंगे, शरीर और हेल्दी होगा और जल्दी जल्दी बल-, लंबे होंगे, ठीक है ना। तो उनको ज़रूरी होता है, ठीक है बेटा। तो प्रोटीन्स क्या करेंगे, इनका काम देख लीजिए, समझ रहे हो ना। तो ऐसे बेटा डिटेल में एक एक चीज़ जानोगे ना तो क्वेश्चन एग्जाम में कैसे भी घुमा के पूछेगा, आप इजी वे में कर लोगे, कोई दिक्कत ही नहीं होगी, ठीक है। हम्म, तो ये हो जाएगा प्रोटीन का। फिर नेक्स्ट है फैट्स आया था फोर्थ ऑप्शन। फैट्स में क्या है, act as a stored form of energy, nutrients have highest amount of energy, ठीक है। तो ये क्या करेगा, फैट्स जो होता है ना बेटा, फैट्स जो है वो स्टोर्ड फॉर्म ऑफ एनर्जी होता है। ऐसा होता है कि कार, अ, क्या कार्बोहाइड्रेट खत्म हो जाता है तो हमारा शरीर क्या करता है, फैट्स को यूज करने लगता है। होता है ना कि पेट निकल जाता है किन्हीं का, पेट निकल जाएगा तो उसमें बहुत ज़्यादा फैट्स स्टोर होते हैं, नहीं होता, पेट तोंद निकल जाता है तो उसमें फैट्स स्टोर होते हैं। फिर क्या है बेटा, preserve in the body in different tissues and organs. हमारे बॉडी के डिफरेंट टिश्यू में, गले में किसी का गला निकल जाता है, गला हेल्दी नहीं होता है उनका, गले में चर्बी आ जाए, चर्बी बोलते हैं ना फैट्स, हाँ चर्बी बोलते हैं, तो गले में चर्बी आ जाएगी, पेट में चर्बी आ जाएगी, हाथ या पैर में चर्बी आ जाएगी, तो अलग अलग पार्ट्स में, ऑर्गन्स में, डिफरेंट टिश्यूज में और ऑर्गन्स में ये मतलब फैट्स इकट्ठा होते हैं। फिर बेसिक फंक्शन क्या है फैट्स का, is to provide energy when the carbohydrates are exhausted from the body. तो इनका बेसिक फंक्शन है बेटा कि जब आपके बॉडी से कार्बन, अ, क्या है, कार्बोहाइड्रेट जो है वो एग्जस्टेड हो गया, मतलब वो खत्म हो गया है, तब ये अपना काम करती है, तब ये एनर्जी देने का काम करती है। मतलब स्टोर्ड है, स्टोर हाउस है, समझ रहे हो कि हाँ जो बाहर रखा हुआ था कार्बोहाइड्रेट वो यूज हो गया, अब इसका यूज होगा। हम्म, तो ये क्या है, इसका यूज है फैट्स का। फैट्स हो गया, प्रोटीन हो गया, विटामिन हो गया और आपका कार्बो कार्बोहाइड्रेट हो गया बेटा। तो इनका यूज डिटेल में जान लिए। अब इनसे रिलेटेड कुछ पूछेगा तो यू कैन डू इजीली, ठीक है। हम्म, ओके, अगला है बेटा, आपसे अगर पूछे, एक क्वेश्चन पूछा था, which gas dissolve under the pressure in soft drinks, ठीक है। तो आप बताओ इनमें कौन सा ऐसा गैस है, कौन सी ऐसी गैस है जो सॉफ्ट ड्रिंक में मतलब डिजॉल्व होती है, डिजॉल्व की जाती है, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन या हाइड्रोजन, ठीक है। जब भी आप सॉफ्ट ड्रिंक देखोगे तो सॉफ्ट ड्रिंक में जब उसको खोलोगे ना तो उसमें क्या होगा, थोड़ा-थोड़ा बबल्स निकलते हैं, फिज निकलता है। क्या होता है बेटा ऐसे कि उसमें कार्बन डाइऑक्साइड, ये गैस जो होती है कार्बन डाइऑक्साइड गैस, उसमें हाई प्रेशर और लो टेम्परेचर में रखी जाती है। हाई प्रेशर मतलब बहुत ज़्यादा प्रेशर बाहर से लगाया जाता है और टेम्परेचर उसका बहुत लो होता है। तो क्या होता है कि ये कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो उसमें घुल जाती है, ठीक है ना, घुल जाती है। जब आप उसको ओपन करते हो तो जब कार्बन डाइऑक्साइड गैस बाहर निकलती है ना बेटा, तो वही उसमें बबल्स आते हैं, तो कितना अच्छा लगता है बबल से। और क्या फ़ायदा है कार्बन डाइऑक्साइड गैस का इसमें घोलने से, देख रहे हो ऐसे आप इसको डालोगे देखना इसमें पूरा बबल्स आएंगे, छोटे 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 सॉफ्ट ड्रिंक्स में बबल्स आते हैं। ऐसे ही सोडा में भी डाला जाता है, सॉफ्ट ड्रिंक्स में आप कोका कोला पियोगे, पेप्सी पियोगे तो उसमें देखोगे, ठीक है। तो इसका फायदा देखो, पहले तो इसका यूज क्या है कार्बन डाइऑक्साइड का, कार्बन डाइऑक्साइड इसलिए डाला जाता है, कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, इसलिए डाला जाता है बेटा कि ये पहले तो आपको क्या देगा, ये दिखाएगा आपको फिज या ये बबल्स दिखा, बबल्स बनेंगे ये डालने पे। क्या क्या होगा, फिज या बबल्स बनेंगे ये डालने पे। और दूसरा फायदा क्या होगा कि ये इसे जल्दी खराब होने से बचाता है बेटा, बाहर से कोई इस पे बैक्ट, कोई, कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म, कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म इस पे अटैक ना कर पाए। तो मान लो इसको ये सेफ भी रखता है, समझ रहे हो, इसको क्या रखता है कि इसको सेफ भी रखता है, इसको खराब होने से बचाता है। दो काम है, एक तो बबल्स और फिश देगा वो, और दूसरा उसको सेफ भी रखेगा माइक्रो ऑर्गेनिज्म। जैसे मान लो कि ब्रेड रखे हो बाहर आप, ठीक है, ब्रेड रखे हो कुछ दिन के लिए, एक दो दिन के लिए, तीन दिन के लिए बाहर रखोगे तो वो उसमें फफूंदी लग जाती है, उसमें फंगस लग जाते हैं, देखते हैं ना वो खराब होने लगता है। वही ब्रेड पैकेट में रहेगा, डिब्बे में रहेगा तो नहीं खराब होगा। क्यों? डिब्बे में रहेगा तो बाहर से वो अटैक नहीं हो पाता, समझ रहे हो, बाहर से जो भी, अ, कीटाणु समझ लो उनको कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म बोलते हैं, हाँ, तो जो भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म होंगे बाहर, जो भी कीटाणु होंगे वो उस पर अटैक नहीं कर पाते हैं, बंद डिब्बे में है, तो वैसे ही समझ लो कि ये ऐसे खुला हुआ है, अगर इसमें carbon dioxide gas high pressure में लगा के इसमें डाल देते हैं तो ये क्या होगा कि ये उसमें बाहर से कोई कीटाणु अटैक नहीं कर पाएगा बेटा, समझ रहे हो ना। ये कीटाणु दिखते नहीं हैं, ये हवा में रहते हैं, दिखते नहीं हैं। जब इनको कोई खाने का मटेरियल मिलता है, जैसे ब्रेड मिल जाएगा, आप रोटी रख दिए हो, बाहर सब्जी वब्जी फेंक दिए तो वो सड़ता है ना, तो वो ये खाते हैं तब वो बदबू करता है। हाँ, तो ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म का एक चैप्टर है, उसके बारे में ये डिटेल में पढ़ोगे आप। हम्म, तो ऐसे करके बेटा इनके बारे में ये है, सॉफ्ट ड्रिंक में कार्बन डाइऑक्साइड गैस डाला जाता है हाई प्रेशर में, क्यों डाला जाता है ये भी आपको बता दिया। अगला क्वेश्चन है, which of the following gas helps in light, lighting a fire. ठीक है, फायर को लाइट करने के लिए मतलब आग जलाने के लिए क्या क्वेश्चन है, देखो निम्न में से कौन सी गैस आग जलाने में सहायक होती है। तो बताओ बेटा आग जलाने में सहायक कौन सी गैस होती है। पहला है कार्बन डाइऑक्साइड, फिर है ऑक्सीजन, फिर है हाइड्रोजन, फिर है नाइट्रोजन। ठीक है, आग जलती है ना, आग जलती है तो आपको क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। देखो इसका सही आंसर है ऑक्सीजन। क्या है बेटा, ऑक्सीजन। देखो आग में क्या होता है, अगर आप आग जलाने के लिए क्या क्या कंडीशन चाहिए, आग जलाने के लिए कंडीशन ये चाहिए कि आपको कोई ऐसा फ्यूल चाहिए, कोई फ्यूल चाहिए। फ्यूल का मतलब आपके पास लकड़ी हो, वुड, ठीक है, आपके पास कोई ऑयल हो, किरोसिन ऑयल या पेट्रोल हो, या आपके पास कुछ अदर चीज़ें हो जो जल जाएं, ठीक है। पेपर भी आप रखोगे, पेपर भी जल जाता है, देखते हो ना, पेपर भी जल जाता है, ठीक है। उसके बाद इस फ्यूल को आपको क्या है, इस फ्यूल में आपको ऑक्सीजन, ऑक्सीजन, जब इस फ्यूल में ऑक्सीजन, ये फ्यूल है, फ्यूल में आप आग लगाए, ठीक है, और वहां ऑक्सीजन रहेगा बेटा, तब ये ऑक्सीजन जल के इस फ्यूल के साथ कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर बनाता है, ठीक है बेटा, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर बनाता है। होता क्या है कि जैसे मान लो मैं एक एग्जांपल देता हूं आपको, ठीक है, कैसा कि अगर कहीं आग लगती है, किसी को आग लगी है, फिल्म में भी आप देखो कि किसी को आग लगी तो लोग क्या करते हैं, उसको ले जाकर चद्दर उड़ाते हैं, चद्दर उड़ाते हैं ना, खूब बड़ा बेडशीट या मोटी चद्दर होगी, उसको मतलब क्या करेंगे, कवर करेंगे, ठीक है। कवर करने का सेंस क्या है बेटा कि जैसे जैसे ही कोई चीज़ को आप ऐसे कवर करते हो चद्दर से या किसी मोटी मोटे कपड़े से, तो उससे क्या होगा, उससे ये होगा कि उसके आसपास जितने ऑक्सीजन होंगे, ऑक्सीजन कहाँ होते हैं, हमारे इन्वायरमेंट में होते हैं, हमारे चारों तरफ ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड सब गैस हैं, जो हम बोलते हैं ना एटमॉस्फेयर, तो हमारे एटमॉस्फेयर में सभी गैस हैं, गैस हैं, ठीक है। तो ऑक्सीजन क्या होता है कि जब हम चद्दर से उसे कवर करेंगे तभी वो क्या होगा कि ऑक्सीजन से उसका कांटेक्ट टूट जाता है, ऑक्सीजन से कांटेक्ट टूट जाएगा तो वो जलना बंद हो जाता है, ठीक है ना, ऐसा होता है। दूसरा, कभी देखोगे कि आग कहीं लगती है तो वो सॉरी वो फायर एक्सटिंग्विशर रखे होते हैं। तो उससे क्या होता है, वो फायर एक्सटिंग्विशर में कार्बन डाइऑक्साइड बहुत ज़्यादा होता है, उसको उल्टा करते हैं, फिर उसका एक प्रोसेस होता है, उसको फिर जब ओपन करेंगे तो वो क्या करता है कि जहां आग लग रहती है ना उसके चारों ओर घेर लेगा, कार्बन डाइऑक्साइड पूरा फैल जाएगा। तो कार्बन डाइऑक्साइड फैल जाएगा बेटा, तो कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए ही नहीं, कार्बन डाइऑक्साइड तो प्रोडक्ट है, जलने के बाद जो बनेगा कार्बन डाइऑक्साइड है। जलने के लिए हमें ऑक्सीजन चाहिए। क्या चाहिए बेटा? ऑक्सीजन चाहिए। तो ऑक्सीजन कहाँ होगा? ऑक्सीजन उसके आसपास होगा ही नहीं, तो वो भी बूझ जाएगा, वो भी बर्न होना बंद हो जाएगा। तो इसीलिए हमें कभी भी पूछे कि जब भी आग लगेगी तो उसमें सबसे जरूरी कौन सी गैस होगी, तो उसमें जरूरी होगा आपका ऑक्सीजन गैस। क्या होगा बेटा? देखो फ्यूल का बात किया, वुड हो सकता है, लकड़ी हो, तेल हो सकता है, अदर कोई चीज, पेपर ऊपर कुछ भी ले सकते हो। वहां ऑक्सीजन होना चाहिए तभी आग लगेगी। आग लगने के बाद जो गैस निकलती है ना बेटा, वो कार्बन डाइऑक्साइड होती है ज्यादा, और फिर और क्या बनता है वहां, वाटर बनता है, ठीक है। तो वाटर भी जलेगा ना तो वाटर एवोपरेट हो जाएगा, वाष्प में बदल जाएगा, तो वाटर दिखता नहीं है। लेकिन बेटा कभी भी आग लगेगी तो आग लगने में ऑक्सीजन गैस बहुत जरूरी होती है। तो यहां आपसे पूछेगा आग लगने के बाद, आग लगने पर कौन सी गैस निकलती है, तो आप बताओगे कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है, क्योंकि कोई भी फ्यूल जलेगा, जलने के बाद, जलने में हमें ऑक्सीजन की जरूरत है, और जल जाएगा तो उसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलेगा। ये क्वेश्चन आपसे पूछे तो इसके लिए भी आप तैयार रहना, ठीक है ना। देख रहे हो क्वेश्चन के ही बेस पे कितनी चीजें आपको बता रहा हूं। तो बेटा अगर आप लाइक नहीं किए हो, सब्सक्राइब नहीं किए हो, तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना, ऐसे वीडियोस आपको मिलते रहेंगे। और आप देखना क्वेश्चन के बेस पे, अदर अदर इन्फॉर्मेशन के बेस पे मैं इतनी सारी जानकारियां दूंगा, एग्जाम पे आप बेस्ट करके आओगे बेटा, ठीक है ना। हाँ, तो ये हो गया। इसके बाद है, अब आपसे पूछा है कि निम्नलिखित में से कौन सा पाचन तंत्र का अंग नहीं है, which of the following is not a part of digestive system. तो इसमें क्या है बेटा, स्मॉल इंटेस्टाइन मतलब छोटी आंत बोलते हैं इसको, छोटी आंत, ठीक है, छोटी आंत, हिंदी वालों देख लेना थोड़ा। और लार्ज इंटेस्टाइन मतलब बड़ी आंत, ठीक है, बड़ी आंत। तीसरा है स्टोमक मतलब अमाशय, और चौथा है ओसेफेगस मतलब, ओसेफेगस को क्या बोलते हैं, खाद नालिका बोलते हैं, ऐसे करके खाद पाइप, पाइप बोल दो, फूड पाइप भी बोलते हैं, ठीक है, भोजन पाइप या खाद पाइप ऐसे बोल के। तो बेटा आपसे पूछ रहा है, देखो स्मॉल इंटेस्टाइन क्या होगा कि हमारी छोटी आंत होती है, ये हमारे बॉडी में पाचन करने में हेल्प करती है। लार्ज इंटेस्टाइन ये भी करती है, स्टोमक अमाशय ये भी करता, ओसेफेगस नहीं करता। मैं आपको थोड़ा सा इमेज से बताता हूँ बेटा, होगा क्या, होगा क्या यहाँ, देखो होगा ऐसे, जैसे मान लो कि ये आदमी का शरीर है, ठीक है, हाँ ये शरीर बेटा इमेज उतना अच्छा ना बने तो मत करना कि आपका टीचर इमेज नहीं बना रहा है ठीक से, हाँ। तो यहाँ से रुको रुको, ठीक है, नाक ही नहीं बन पा रहा, हाँ ठीक है। अब यहाँ से भोजन खाए आप, भोजन खाने के बाद यहाँ बक्कल कैविटी होता है बेटा, बक्कल कैविटी, ठीक है, यहाँ भोजन को चबाते हैं, भोजन को चबाते हैं तो यहीं से भोजन पचना शुरू हो जाता है, ठीक है। बक्कल कैविटी मुख गुहिका बोलते हैं मेरे ख्याल से, हिंदी में देख लेना हिंदी वालों, मुख गुहिका बोलते हैं, थोड़ा हिंदी देख लेना आप लोग, मुख गुहिका बोलते हैं, ठीक है। बक्कल कैविटी, यहाँ से भोजन चबाना शुरू करते हैं। ये भोजन फिर इस दांत से हम चबाते हैं, देखना दांत से हम चबाएंगे भोजन, चबाने के बाद हमारे जीभ में, जीभ उसको मिक्स करता है। एक देखो, हम कभी भी आप देखोगे ना तो आपके मुंह में कोई ना कोई लिक्विड बनता रहता है, समझ रहे हो, आप थूकते हो जो, हाँ, तो वो थूकने में जो लिक-, जो लिक्विड आता है ना उसे बोलते हैं सलाइवा, ठीक है, सलाइवा। तो ये क्या है, ये बनता रहता है। जब आप कुछ खाते हो ना, चबाते हो, चबाने के बाद जीभ उस सलाइवा से इसको मिक्स करता है, ठीक है। भोजन जो चबाओगे, कहा जाता है ना कि रोटी को या चावल को खूब चबा के खाना चाहिए। क्यों चबा के खाना चाहिए? कि चबाओगे तो वो छोटे-छोटे दानों में हो जाएगा, छोटे-छोटे पार्ट्स में हो जाएगा, वो पार्ट्स अच्छे से सलाइवा उसमें मिक्स होगा, सलाइवा मिक्स होगा तो यहीं से पाचन स्टार्ट हो जाता है बेटा, ठीक है, यहीं से डाइजेशन स्टार्ट हो जाता है। डाइजेशन स्टार्ट हुआ, फिर आपका क्या होगा, चबा लिए दांत वाँत से चबा के, फिर ऐसे ये फूड पाइप है, ठीक है, इसे बोलेंगे ओसोफेगस कहते हैं, ठीक है, ओसोफेगस। तो ये फूड पाइप है बेटा। फूड पाइप से ये भोजन ऐसे ऐसे नीचे आएगा, नीचे आएगा, फिर यहाँ आया, पेट में आएगा, पेट में यहाँ अमाशय होता है, ठीक है, यहाँ अमाशय होता है, और फिर इसके बाद छोटी आंत और बड़ी आंत, ऐसे मतलब बेटा इमेज है, ये अमाशय होता है, इसे बोलते हैं स्टोमक। क्या बोलते हैं बेटा? स्टोमक। और इसे हिंदी में बोलेंगे अमाशय। क्या बोलेंगे? अमाशय, ठीक है। ये ऊपर से आएगा, यहाँ फूड पाइप में बेटा पचेगा नहीं, ये पचेगा नहीं, ये बस समझ लो माउथ से स्टोमक के बीच में ये समझ लो एक रास्ता इसको मिल गया है, यहाँ डाइजेशन नहीं होता है, डाइजेशन नहीं होगा। फिर ये आएगा स्टोमक में, स्टोमक में आने के बाद यहाँ कुछ पचेगा पार्ट, यहाँ पचने के बाद फिर स्मॉल इंटेस्टाइन में आएगा, यहाँ पचेगा, फिर लार्ज इंटेस्टाइन में यहाँ पचेगा, ठीक है। तो ऐसे पचने के बाद फिर एनस के थ्रू जब होता ना आप फ्रेश होते हो तो वो निकल जाता है, जितने भी वेस्ट मटेरियल है वो निकल जाता है। तो बेटा ऐसे ये पूरा डाइजेस्टिव सिस्टम होता है। डाइजेस्टिव सिस्टम को डिटेल में कोर्स में पढ़ाया जाता है बेटा। कोर्स आप जरूर, अगर आप कोर्स नहीं लिए तो कोर्स जरूर लेना, ऐसे ही मैं आपको डिटेल में इनके बारे में पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो क्या है, अगर आपसे ऐसे पूछे कि इनमें से कौन सा नहीं है, तो आप अगर पढ़े होगे तो डायरेक्ट बोलोगे सर ये ओसेफेगस जो है ना ये नहीं आता, ये तो बस रास्ता देता है जाने के लिए, माउथ से स्टोमक के बीच में एक वे है, एक रास्ता है जिसके थ्रू जाता है, इस डाइजेशन का काम नहीं करता। तो ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है ना बेटा। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। तो याद रखो बेटा, इसीलिए बता रहा हूं कि अगर आप ऐसे डिटेल में पढ़ोगे ना, ऐसे क्वेश्चन का व्यू रखोगे, हाँ ये होता है, आप एक एक प्रोसेस जानोगे तो क्वेश्चन पूछेगा कहाँ से, क्वेश्चन कहाँ से पूछेगा आप सोचो, क्वेश्चन उसी में से ना पूछेगा जो टॉपिक दी हुई है। तो टॉपिक के बेस पे अगर आपका टॉपिक स्ट्रांग रहेगा ना, क्वेश्चन कहीं से पूछे, कुछ भी घुमा ले, एग्जामिनर कितना भी दिमाग लगा ले, वो तो बाहर ज़्यादा जा नहीं सकता, समझे। थोड़ा मोड़ा इधर उधर जाएगा तो हम इतना आपको लेवल इतना उठा के, एग्जाम यहाँ रहेगा, हम पढ़ाएंगे आपको यहाँ, समझ रहे हो? तो लेवल इतना अच्छा कर देंगे कि एग्जामिनर वहां तक जाते जाते आपका कहोगे कुछ नहीं पूछा है हमसे, ठीक है। तो बेटा इतना ही रखते हैं। आपको कैसा लगा वीडियो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, और ऐसे क्वेश्चन आएंगे तो बेटा ऐसे क्वेश्चन को आप बहुत ईजी वे में करना, ठीक है। इतना ही रखते हैं, मन लगा के पढ़ना बेटा, ठीक है, बाय। हम।